प्रणाम दोस्तों, मैं सुबोध कुमार ठाकुर। आज इस वीडियो में आपको एक नया गैजेट्स के बारे में बताने के लिए जा रहा हूँ। हिंट्स मैंने पहले ही अपने चैनल के एक शॉर्ट्स में बता दिया था। तो यहाँ पर मैं एक लॉन्ग वीडियो आपको बना रहा हूँ, इसमें आपको बता रहा हूँ किस तरह इस डिवाइस को हम यूज करेंगे। अब जो हमारे पास ये देख रहे हैं डिवाइस है ना, इसका मैंने नाम दिया है, एक्चुअल में क्या नाम है मुझे नहीं पता, मैंने क्या नाम दिया है, है ना, Multi wattage smart adapter. क्या नाम दिया मैंने? Multi wattage smart adapter. अब सबसे पहले देखिए कि इसको हम असेंबल कैसे करेंगे, मतलब यूज करने के लायक बनाएंगे कैसे। तो चलिए हम एक एक करके इसको हम पहले कंप्लीट करते हैं इस डिवाइस को, फिर इसके बारे में आपको मैं इसका क्या रिजल्ट होता है वो दिखाता हूँ। तो देखिए, सबसे पहले इस डिवाइस के साथ आपको एक केबल आता है, ये केबल ये केबल आपको आता है, देख सकते हैं केबल है। ये वाला जो केबल देख रहे हैं ये आपको जा कर के लगेगा आपका डीसी में। तो डीसी में लगाते हैं, डीसी में आप इस तरह इसको लगा सकते हैं। इस केबल को देखिए, है ना, इसमें दो पोल दे रखे हैं, नेगेटिव पॉजिटिव पोल दे रखे हैं। इस तरह करके आप डीसी में लगा लोगे और इसका ये वाला जो एंड है आप इसमें कनेक्ट करोगे। ये देखिए, यहाँ पर आप कनेक्ट करेंगे, कनेक्ट कर दिया हमने, है ना। तो ये हो गया इस डिवाइस का इनपुट, इस डिवाइस को हमने इनपुट दे दिया। अब हम इसका आउटपुट रेडी करते हैं। तो आउटपुट जब आप रेडी करेंगे तो आउटपुट में हमारे पास देखें यहाँ पर दो ऑप्शन है, है ना। एक तो आप देख सकते हैं ये केबल आता है और दूसरा आप देख सकते हैं ये केबल आता है। ये केबल हमारा Type C का केबल है और यहाँ पर जो ये केबल देख रहे हैं इसमें देखिए यहाँ पर थ्री आउटपुट है। ये आपका यहाँ पर थ्री आउटपुट है, एक आपका लेनोवो के लिए, एक आपका HP के लिए, एक आपका डेल के लिए। तो इसमें आप ये जो देख रहे हैं, ये जो तीन अलग अलग आपको dc pin नज़र आ रही है, तो ये जो यूएसबी टाइप वाला है ये तो आपका हो जाता है लेनोवो के लिए। और यहाँ पर जो देख रहे हैं HP और डेल, आपको एक बिग साइज और एक मिनी साइज नज़र आ रहा है। तो ये मिनी साइज कॉम्बो है, ये HP में भी चलेगा, डेल में भी चलेगा। उसी तरह बिग साइज जो है वो भी आपका कॉम्बो है, HP में भी चलेगा, डेल में भी चलेगा। मतलब अगर ये डिवाइस आपके पास है तो अलग से आपको HP का dc pin मिनी और बिग रखने की ज़रूरत नहीं, डेल का dc pin मिनी और बिग रखने की ज़रूरत नहीं है, है ना। चलिए ये हमने देख लिया। अच्छा, इसको हम कैसे अटैच करेंगे? अटैच करते हैं, देखिए ये यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें आउटपुट दे रखा है, यहाँ पर आप अटैच कर सकते हो अपने ये जेनरिक लैपटॉप वाले जो केबल्स है उसको। और Type C को जब अटैच करना है तो Type C को भी हम अटैच करते हैं। देखिए Type C कहाँ कनेक्ट होगा, ये Type C यहाँ पर कनेक्ट होगा। तो इस तरह से ये हो गया हमारा आउटपुट रेडी। एक तरफ हमने इनपुट रेडी कर दिया, दूसरी तरफ आउटपुट रेडी कर दिया। और इसी में देखिए एक ऑन ऑफ बटन नज़र आ रहा है, इस बटन को आप ऑन ऑफ कर सकते हैं, यहाँ से भी डीसी से ऑन ऑफ करने की कोई ज़रूरत नहीं। डिवाइस की खासियत अगर आप देखें यहाँ पर, तो यहाँ पर नज़र आ रहा है आपको लिखा हुआ HP Dell Lenovo, है ना, HP Dell Lenovo मतलब ये जो डिवाइस है ये आपका HP को सपोर्ट करेगा, डेल को सपोर्ट करेगा और लेनोवो को सपोर्ट करेगा। साथ ही अगर यहाँ पर हम देखें Type C का भी दे रखा है आउटपुट, तो Type C का मतलब ये आपके macbook को भी सपोर्ट करेगा और Type C का कोई भी लैपटॉप आ जाए, चाहे वो आसूस हो, चाहे लेनोवो हो, चाहे HP हो, चाहे डेल हो, सब में आप इसको यूटिलाइज कर सकते हैं। तो अब देखिए इसकी एक खासियत तो ये आपको समझ में आ गया है ना कि ये Multi Smart Adapter इसका नाम क्यों दिया। अब एक नाम मैंने और ऐड किया wattage, है ना, multi wattage smart adapter. Wattage का कहने का क्या मतलब है? wattage कहने का मतलब हमारा ये है, आप देखें यहाँ पर HP में अलग अलग wattage दे रखा है, 90 वाट, 150 वाट, 200 वाट, 230 वाट, 330 वाट, लेनोवो में भी देख सकते हैं और डेल में भी देख सकते हैं। अब इसका बेनिफिट समझिए, है ना, इसका बेनिफिट्स है आपका gaming laptops के लिए। जैसा कि आपको पता है कि ज़्यादातर लैपटॉप टेक्नीशियंस जो है अपने पास 5 एम्पेयर का डीसी मशीन यूज में लाते हैं। अगर 5 एम्पेयर का डीसी मशीन आप gaming laptop पे यूज करते हो तो बहुत से gaming laptop जो है वो ऑन ही नहीं होते हैं। कारण क्या होता है कि 5 एम्पेयर का जो डीसी मशीन है, देखिए आप हमारे वीडियो में भी देख रहे हैं, हम भी क्या कर रहे हैं, 5 एम्पेयर का ही डीसी मशीन यूज कर रहे हैं। बट क्या है कि 5 एम्पेयर का डीसी मशीन अगर आप किसी gaming laptop में यूज करते हैं तो उससे क्या होता है, लैपटॉप ऑन नहीं होता। कारण क्या होता है, 5 एम्पेयर का मतलब होता है 150 wattage का वो हमारा डीसी मशीन होता है, ठीक है ना। जबकि gaming laptop के लिए हमें क्या चाहिए, wattage ज़्यादा चाहिए, है ना, अलग अलग wattage चाहिए, 180 वाट चाहिए, 230 वाट चाहिए, 330 वाट चाहिए, मतलब अलग अलग wattage हो जाते हैं आपको अलग अलग gaming laptop के। तो अगर कोई gaming laptop 150 wattage से ज़्यादा का है तो जाहिर सी बात है 5 एम्पियर के डीसी मशीन पे काम नहीं करेगा, उसके लिए आपको अलग से परचेज करना पड़ेगा 10 एम्पियर का डीसी मशीन। लेकिन यहाँ पर ये डिवाइस जो हम लेके आए हैं इससे आपको सॉल्यूशन दिया गया है कि आपको न्यू डीसी मशीन लेने की ज़रूरत नहीं है, है ना। आप चाहो तो ये डिवाइस को परचेज करके, है ना, आप अपने 5 एम्पियर के डीसी मशीन के साथ ही यूज कर सकते हो। रही बात wattage की, तो आपको जो भी wattage का आपका लैपटॉप होगा gaming laptop, आप यहाँ से wattage सेट कर सकते हैं। दिखाओ एक बार, ये wattage आप इस तरह से सेट कर सकते हैं, जो भी wattage चाहिए आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। अगर HP का है तो इस तरह wattage सेट करेंगे, है ना। इस तरह देख सकते हैं डेल, लेनोवो, HP तीनों के लिए अलग अलग wattage का ऑप्शन दे रखा है। तो तो ये आपने देख लिया, इसको यूज करने का सिंपल ट्रिक यही है। और आप यहाँ पर मेरे वीडियो में देख पा रहे हैं कि मैं यहाँ पर 5 एम्पेयर का डीसी मशीन यूज कर रहा हूँ। देखिए 5 एम्पेयर का डीसी मशीन यूज कर रहा हूँ और ये कोई बहुत हैवी डीसी मशीन नहीं है, है ना, बहुत light weight S M P S based DC machine है, ठीक है ना। लेकिन अब मैं आपको इस डीसी मशीन से ही आपको यहाँ पर दिखाऊंगा है ना। तो फिलहाल मेरे पास gaming laptop तो नहीं है, बट मैं आपको एक HP का और एक डेल का लैपटॉप पे दिखाऊंगा कि इसके ज़रिए अगर हम चाहें तो हमारा चार्जिंग भी होता है, ऑन भी होता है। तो यहाँ पर देखिए, मैं यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ। सबसे पहले हम कनेक्ट करते हैं अपने HP के सिस्टम को। तो HP के सिस्टम को हम कनेक्ट करने के लिए जा रहे हैं। देखिए HP का सिस्टम हम कनेक्ट कर रहे हैं और यहाँ पर अगर आप देखेंगे, हम इसको एक बार ऑन करते हैं। ऑन करके अभी देखिए हमारा अभी चार्जिंग हो रहा है, हंड्रेड परसेंट मेरा चार्जिंग है। अभी तो चार्जिंग ये फुल है, लेकिन मैं आपको दिखाता कि मेरा यहाँ पर चार्जिंग भी हो रहा है, प्लग इन फुली चार्ज आ रहा है। एक बार डेल में दिखा देखते हैं, हम डेल में देखते हैं। चलिए डेल को हम यूज करते हैं, डेल में लगाइए इसको, डेल में भी कनेक्ट करते हैं, हमारा डेल का है। अब यहाँ पर आप देखिए डेल को, हाँ डेल को सेट करना है, डेल यूज करेंगे तो डेल को सेट कर लेना आपको। चलिए ये हो गया। हम इसको ऑन करके भी देखेंगे और चार्जिंग भी दिखाता हूँ, मेरा चार्ज होता है कि नहीं होता है। देखिए ऑन करते हैं, सबसे पहले ऑन होना चाहिए। एम्पियर मेरा ले रहा है। वीडियो में आपको इसका आ, सही से नहीं दिख रहा होगा, आपका डीसी वाला नज़र आ रहा होगा। देखिए एम्पियर आपका चार्जिंग का ले लिया है और जो एम्पियर यहाँ नज़र आ रहा है वही एम्पियर हमारे डिवाइस पे भी नज़र आ रहा है। बट आ, जो भी कह लीजिए यहाँ पर आपको इस तरह से दिख रहा है, फ्लिकरिंग करते हुए दिख रहा है, है ना। और मैं इस स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ आपको, लैपटॉप के स्क्रीन पे देखिए मेरा चार्जिंग लिया कि नहीं लिया। अब देखिए, देखिए अब यहाँ पर अभी मेरी चार्जिंग हो रही है, यहाँ पर ट्वेंटी वन परसेंट है। हाँ देख सकते हैं आप यहाँ पर मेरी ट्वेंटी वन परसेंट और चार्जिंग हो रही है, है ना, किसी तरह का एरर नहीं। और थोड़ी देर में हम देखेंगे ये परसेंटेज हमारा इंक्रीज करेगा, है ना। तो एक खासियत आपको नज़र आएगी कि इसमें जो हम dc pin यूज कर रहे हैं, कॉमन dc pin है डेल के लिए भी और HP के लिए भी, इसमें कोई झमेला नहीं। आप आराम से एक ही dc pin से डेल भी यूज करिए, HP भी यूज करिए। देखिए परसेंटेज आपका इंक्रीज हुआ, ट्वेंटी टू परसेंट हुआ। मतलब आप देख पा रहे हैं कि हमारा ये जो डिवाइस लगाने के बाद चार्जिंग भी परफेक्ट हो रहा है, चार्जिंग में कोई इशू नहीं है। कॉस्टली है थोड़ा, बट क्या होता है कि एक लेवल के बाद आपको एक्यूरेसी चाहिए होता है। एक लेवल के बाद आप ये नहीं देखते हैं कि मुझे सस्ती चीज़ मिले, मैं सस्ती चीज़ से काम करूं। अगर आपके पास कोई कॉस्टली आता है तो वो डिवाइस भी आप रखते हैं अपने पास, क्योंकि इसी काम से हमें कमाना खाना है, तो हमारे जो टूल्स है वो भी हमारे पूरे एक्यूरेट होने चाहिए टूल्स भी। तो अभी मेरा देखिए ट्वेंटी वन से ट्वेंटी टू परसेंट हुआ है, अभी आगे ट्वेंटी थ्री परसेंट भी हो जाएगा, है ना। और डीसी एम्पियर भी देख लीजिए, चार्जिंग वाला ले रहा है हमारा।
और चार्जिंग टाइम भी अगर आप देखेंगे 22% है और ये बता रहा है फुल्ली चार्ज होने में वन आवर थर्टी टू मिनट्स लेगा, मतलब नॉर्मल है, नॉर्मल है। मतलब आप ये भी नहीं कह सकते हैं कि ये डिवाइस को अगर मैं यूज कर रहा हूँ तो मेरा स्लो चार्ज हो रहा है, मेरी चार्जिंग भी बराबर हो रही है 23%, मतलब कहने का मतलब है कि मेरी चार्जिंग हो रही है। तो कुल मिला के अभी हमने डेल में देखा, और आगे जब हमारा फुल्ली डिस्चार्ज एक HP ले आइए ना, अगर जो फुल्ली डिस्चार्ज HP अपने पास है, है ना, उस पर भी हम ट्राई कर लेते हैं। फुल्ली डिस्चार्ज में मैं आपको दिखा दे रहा हूँ HP पे भी ये डिवाइस काम करता है कि नहीं काम करता है। बहुत ही अच्छा डिवाइस है, बहुत परफेक्ट डिवाइस है। और अभी भी मार्केट में न्यू लॉन्च हुआ है, मार्केट में जाके आप पता करोगे ये डिवाइस दे दो तो किसी से मिलने वाला नहीं है, मार्केट में घूमने की ज़रूरत है ही नहीं है इस डिवाइस के लिए, है ना। अभी न्यूली लॉन्च है तो अभी धीरे धीरे मार्केट में लोग लेंगे इसे।
तुम्हारा लैपटॉप है ना HP वाला?
यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर एक लेनोवो का भी लैपटॉप ले आया हूँ। ये लेनोवो का लैपटॉप हमारा Type C वाला है, कुछ करते हैं देखते हैं।
ये वोल्टेज इसमें सेट करना तो यहाँ से लेना
हाँ, उसको हटा दीजिए, Type C को यूज करिए। देखिए Type C में हमारा यूज होता है कि नहीं, लेनोवो पे सेट कर लीजिए। wattage तो नॉर्मली रहेगा, चार्जिंग परसेंटेज अभी 79% है। अब हम Type C का यूज करते हैं, देखते हैं। चलिए ये यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे मैंने इस डिवाइस को लगाया ये हमारा चार्जिंग के लिए प्लग इन हो गया।
लगे
एक बार हटाओ, एक बार हटाओ, ये देखिए चार्जिंग मेरा यहाँ से हट गया। और फिर से लगाइए, फिर से लगाइए, दिखाइए। अब यहाँ पर देखिए 79%। अब आप देखते हैं चार्जिंग एम्पियर भी देख सकते हैं आप, डीसी मशीन पे आपको नज़र आ रहा है, है ना। इस डिवाइस पे भी चार्जिंग एम्पियर आपको दिखेगा, जो भी एम्पियर ले रहा है हमारा डिवाइस, मतलब यही वो ये डिवाइस जो एम्पियर लेता है वो डीसी मशीन का भी है, ठीक है ना। मतलब एज ए डीसी मशीन भी इस डिवाइस को यूज किया जा सकता है, एज ए डीसी मशीन भी इस डिवाइस को आप यूज कर सकते हैं। आपका ये वहाँ पर काम आ सकता है। जैसे अगर मैं जैसा सोच रहा हूँ, जैसे किसी के पास मान लीजिए 3 डिजिट का, जैसे पुराने 3 डिजिट वाले dc power supply है, वहाँ भी आप इस डिवाइस को यूज कर लेंगे तो आपका क्या हुआ, 4 डिजिट वाला काम हो गया ना, वहाँ भी एक काम में आएगा।
हाँ। वहाँ फोर डिजिट फोर डिजिट बन जाएगा। हम्म।
बहुत से लोगों के पास 3 डिजिट वाले ही dc power supply है, है ना। तो अभी यहाँ पर देखते हैं, क्योंकि 3 डिजिट वाले dc power supply में क्या होता है, कहीं ना कहीं वो एम्पेयर कोडिंग में लोग फंसते हैं। तो अभी हमारा 79% है, हम देखते हैं चार्ज लेता है कि नहीं लेता है। देखिए चार्जिंग हमारा ले लिया है, मतलब ये कहने के लिए इनफ है कि हमारा इससे भी ये ऑन हो जाता है। ये आपको Type C भी मैंने दिखाया, इससे भी हमारा ऑन हो गया। आप यहाँ पर अगर एलईडी देखेंगे, ये चार्जिंग एलईडी भी ग्लो कर रही है। तो कुल मिला के मतलब ये मैं कहना चाह रहा हूँ कि ये जो डिवाइस है, मैंने आपको Lenovo, Dell, HP सब पे दिखाया, सब पे आपको ये यूटिलाइज होता हुआ दिख रहा है। अभी 79% है, इंक्रीज करेगा, चार्जिंग परसेंटेज इंक्रीज करेगा, है ना। एक बार अगर चार्जिंग स्टार्ट हो गई, है ना, चार्जिंग स्टार्ट हो गई तो परसेंटेज आपको इंक्रीज करेगा ही। परसेंटेज अगर इंक्रीज ना करे तो वो मदरबोर्ड की प्रॉब्लम हो सकती है, तो उसको हम अलग से समझ सकते हैं। फिलहाल मैं देख लेता हूँ, वेट कर लेता हूँ, 79% है, है ना। तो ये जो डिवाइस लेंगे टोटल इसके साथ जो एक तो ये केबल आती है, Type C वाली केबल आती है, एक आपको ये HP Dell Lenovo के लिए एक ये केबल आती है, आउटपुट केबल, मतलब दो आउटपुट केबल मिलने वाले हैं, एक इनपुट केबल मिलेगा जो कि डीसी मशीन के साथ लगेगा। मतलब टोटल क्वांटिटी क्या हो गई, 4, है ना, प्लस ये डिवाइस। अभी देख सकते हैं ये हमारा 80% आ गया, 79 से 80% आ गया, है ना। कुल मिला के यहाँ भी चार्ज हो रहा है, चार्जिंग आपका ले रहा है, मतलब कहने का ये मतलब है ये डिवाइस आप रख सकते हैं और HP, Dell, Lenovo किसी में भी यूज कर सकते हैं। और सबसे मेन बेनिफिट्स जो है, मैं ये नहीं कहता हूँ कि नॉर्मल लैपटॉप के लिए इस डिवाइस का यूज करिए, इस डिवाइस का यूज है ज़्यादा मेनली किसके लिए, हाई wattage डिवाइस के लिए। हाई wattage का अगर लैपटॉप्स हैं आपके गेमिंग के लैपटॉप, तो उसके लिए डिवाइस आपको बहुत फ़ायदेमंद है। आपको अलग से 10 एम्पेयर का डीसी मशीन लेने की ज़रूरत नहीं है, इस डिवाइस में ही multi wattage का ऑप्शन है। आपके पास 5 एम्पियर का डीसी मशीन है, उसी में इस डिवाइस को अटैच करके आपका काम हो जाएगा। तो जो आज का ये वीडियो था बेसिकली इसी डिवाइस को समझाने के लिए था कि इस डिवाइस को हम किस तरह यूज करेंगे। यूज करना बहुत सिंपल है, समझना भी बहुत सिंपल है। तो इसी के साथ मैं विदा लेता हूँ आज के वीडियो से। धन्यवाद।